हे दोस्तों, welcome to WiFi Classes. मेरा नाम है गौरव और आज मैं आपके लिए food habits of animals most important words लेकर आया हूं दोस्तों। जैसे मैं बताऊंगा कि वो कार्निवोरस क्या होता है, ओमनिवोरस क्या होता है, कैनिबल क्या होता है, प्रॉपर बताऊंगा। यहाँ से गारंटी है दो नंबर का क्वेश्चन आता है दोस्तों, है ना। इंग्लिश में जो एंटोनिम सिनोनिम वोकेबलरी में क्वेश्चन आता है, तो ईमानदारी से पढ़ लेना, आपको बहुत हेल्प मिलेगी और आपका टाइम बहुत क्रूशियल है। Your time is very precious, so use it wisely. Okay, चलो भाई स्टार्ट करते हैं, मज़ा आएगा, बस अच्छे से समझ लो एक बार। पहला देखो, हर्बीवोरस मतलब क्या होता है। सबसे पहले स्पेलिंग देखो, क्योंकि कई बार इंग्लिश, इंग्लिश में क्या होता है, स्पेलिंग से भी क्वेश्चन आते हैं दो दो नंबर के। तो वो मान लो लिख के उन्होंने हर्बीवोरस दे दिया, आपको अगर नहीं पता दिक्कत हो जाएगी, इसलिए स्पेलिंग भी देखा करो हर जगह। Herbivorous, H E R B I V O R E S, herbivorous मतलब होता है एनिमल्स दैट ईट प्लांट्स, ऐसे एनिमल जो प्लांट को खाते हैं। जैसे अपनी बकरी वग-, वग-, वगैरह होती है ना, बकरी, गाय, है ना, ये अपने ऊँट वगैरह, ये, ये क्या करते हैं, ये प्लांट्स खाते हैं, तो इनको बोलते हैं हर्बीवोरस। ओके, एग्जाम्पल भी लिंक करना कि भैया कौन खाता है, समझ में आया, समझ में आएगा आपको। सेकंड है कार्निवोरस। कार्निवोरस मतलब क्या होता है, ऐसे एनिमल्स दैट ईट फ्लैश। तो मैंने मतलब ऐसे याद कर लिया, बहुत इंपॉर्टेंट है। कार्निवोरस मतलब होता है जो फ्लैश खाते हैं। मैंने ऐसे लिंक किया था एकदम से कि भैया जैसे कार्निवोरस मतलब अपन लोगों के पास कार होती है, अपन ह्यूमन बींग्स के पास, तो अपन क्या करते हैं, जैसे फ्लैश खाते हैं ना, मुर्गा वुर्गा खाते हैं, तो इस तरीके से मैंने ऐसा लिंक किया था, मुझको याद हो गया ऐसे। तो उसको याद ये रखना, एनिमल्स की बात हो रही है। Animals that eat flesh is called carnivorous. Okay, ज़्यादा मतलब इसमें समझाने का नहीं है, बस एक एक बार पढ़ लो, इंपॉर्टेंट है। ओमनीवोरस मतलब क्या होता है दोस्तों, नाम ही है, ओमनी मतलब होता है ऑल, है ना। क्या होता है, ओमनी मतलब होता है ओ ऑल। तो देखो ओमनीवोरस का मतलब होता है animals that eat plant, both plants and flesh. ऐसे एनिमल्स जो भैया पेड़ पत्ती भी खाते हैं और फ्लैश भी खाते हैं, मांस वगैरह भी खाते हैं, ठीक है। तो अब आप में से मैं एग्जांपल पूछा हूँ, एग्जांपल पूछता हूँ कि कौन सा वो एनिमल है या कितने एनिमल्स हैं जो प्लांट्स भी खाते हैं और फ्लैश खाते हैं, कोई एग्जांपल दे सकता है? मुझे पता, मैं अभी बता दूंगा, मतलब नहीं निकलेगा, लेकिन आप खुद सोचिए कि ऐसे कौन-कौन से एनिमल हैं जो प्लांट्स भी खाते हैं और फ्लैश भी खाते हैं, तो ज़रूर बताइएगा, है ना। I would love to see your comment. Okay, fourth है स्केवेंजर। ये बहुत अच्छा वर्ड है और ये पता होना चाहिए, ये वोकेबलरी में आता है कि स्केवेंजर मतलब क्या होता है। तो स्केवेंजर मतलब ये होता है कि भैया जो सड़ी गली चीज़ों को, मांस वगैरह को, इनको खा लेता है। मान लो कहीं कुत्ता मर गया रोड पे, तो उस कुत्ते को कौन खाएगा भाई? तो जो वल्चर नाम सुना होगा आपने, ग-, गरुड़ बोलते क्या बोलते हैं ना वल्चर को, तो वो जो खा लेता है ना, तो बहुत इंपॉर्टेंट, उसी को बोलते हैं स्केवेंजर। एक बार फिर से पढ़ेंगे। <clears throat> स्केवेंजर मतलब होता है animals that eat dirt and decaying flesh. मान लो कहीं कुत्ता बिल्ली कुछ मर गया, रोड पर कुछ पड़ा हुआ है, गाय माय मर गई है, तो जो मतलब उसको जो सड़ रही है तो वो बेकार एरिया बेकार कर देगी, वहाँ बहुत दिक्कत हो जाएगी। तो उस चीज़ को खाने के लिए जो अपने वल्चर जो आते हैं ना, बस उन्हीं को स्केवेंजर बोलते हैं। ध्यान रखिएगा, भूलना मत भाई, इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि ये अजीब सा क्वेश्चन है, लोगों को याद नहीं रहता है, आपको याद होना चाहिए, ठीक है।
फिफ्थ देखो दोस्तों, ये है कैनिबल। कैनिबल मतलब क्या होता है दोस्तों? Animals that eats their own species. Cannibal मतलब होता है नरभक्षी। हिंदी में क्या बोलते हैं? नरभक्षी। इसका मतलब होता है कि ऐसे एनिमल्स जो खुद की स्पीसीज को खा जाते हैं। मान लो कुत्ता कुत्ते को खा जाए, शेर शेर को खा जाए, बिल्ली बिल्ली को खा जाए, इंसान इंसान को खा जाए, इस तरीके से कैनिबल को ये बोलते हैं। समझ में आया? सेम प्रजाति के लोगों को अगर किसी ने निपटा दिया, खा लिया, तो वो कैनिबल की कैटेगरी में आ जाएगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा। सिक्स्थ देखिए, यह है दोस्तों प्रीडेटर। प्रीडेटर मतलब क्या होता है? Animals that run and catch their prey. इसका मतलब यह सीधा सीधा कि अपना शेर क्या करता है, शिकार करता है, किसका? हिरण का करता है। तो बस वही वाली कहानी अगर प्रीडेटर इसी को बोलेंगे कि अपना शेर हिरण को जब पकड़ता है, उसका शिकार करता है, उसी को बोलेंगे प्रीडेटर। ओके, ये नाम याद रखिएगा, वोकेबलरी का भी इंपॉर्टेंट है। सेवन्थ है डिकम्पोजर। ये सभी को पता है। डिकम्पोजर मतलब जो चीज़ों को डिकम्पोज करते हैं, मतलब ऐसे animals that converts complex substance into a simpler form. मान लो कोई निपट गया बेचारा और उसकी डेड बॉडी को गड़ा दी, मतलब मुस्लिम लोगों में जैसे गड़ा देते ना, तो फिर क्या होता है, बॉडी अब ऐसी सुरक्षित तो रहेगी नहीं कि धनिया मिर्ची पानी मार मार के छींच रहे हैं तो भैया सही रहेगी, तो बॉडी डिक्के होगी। तो वो डिकम्पोजर का काम करते हैं, जो बैक्टीरिया वगैरह होते हैं, कुछ कुछ चीज़ें वो मतलब छोटे धीरे धीरे करके उसको सड़ा सड़ा के ख़त्म कर देती है उस बॉडी को, है ना, तो उसको बोलेंगे डिकम्पोजर। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, मतलब मैं विजुलाइज करवाने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आप लिंक कर पाएँ, ऐसा रटना मत, बिल्कुल समझने की कोशिश करना। डिकम्पोजर में क्या होता है, जो कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस होता है उसको सिंपलर फॉर्म में तोड़ते हैं और उसको ख़त्म कर देते हैं, तो डिकम्पोजर का ये काम होता है। कुल मिलाकर जो कीड़े मकोड़े होते हैं, मान लो आपकी पालक मिर्ची धनिया आपने उसमें फेंक दिखा है बाल्टी में, तो एक टाइम के बाद कीड़े मीड़े आ जाते हैं उसमें। आपने कभी सोचा वो अपने आप कीड़े क्यों हो जाते हैं डस्टबिन में? क्योंकि वो डिकम्पोजर का काम करते हैं, वो एक दिन मतलब सड़ा सड़ा के उसको ख़त्म करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो उसको ध्यान रखिएगा। एट्थ है सिम्बायोटिक। सिम्बायोटिक मतलब होता है organism that live together. Symbiotic का मतलब ये होता है कि भैया ऐसे ऑर्गेनिज्म जो साथ साथ रहते हैं, तो सिम्बायोटिक बिल्कुल सिंपल है, कोई ज़्यादा दिक्कत की बात नहीं है, इसको याद रखना पड़ेगा, है ना। इसी को बोलते हैं तैयारी की कुछ चीज़ों को याद करना पड़ता है, कुछ को समझना पड़ता है, कुछ को रटना पड़ता है टाइम के अकॉर्डिंग। ये देखिए नाइन्थ, ये बहुत शानदार, इसका एग्जाम्पल बढ़िया वाला दूंगा, दिल खुश हो जाएगा आपका। देखो पैरासाइट मतलब होता है, पैरासिटिक लिखा है मतलब पैरासाइट्स। पैरासाइट्स क्या होते हैं? One who depends on others for food. इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल दोस्तों अपन खुद, अपनी बॉडी के अंदर क्या है, अपन बढ़िया ये बंदे हैं अपन, ठीक है। अपनी बॉडी के अंदर भी कुछ कीटाणु वगैरह हैं, कुछ मतलब ऐसे वो क्या बोल सकते, कीटाणु ही बोलेंगे, है ना, जम्स हैं, तो वो क्या करते हैं, वो भी खाने को डाइजेस्ट करने का काम करते हैं, ठीक है। तो भाई वो बाहर निकल के तो खाएंगे नहीं कि आपकी टेबल पर निकल के आएंगे और बढ़िया रसगुल्ला समोसा खा जाएंगे, नहीं, वो तो बॉडी के अंदर बैठे इंतजार कर रहे हैं कि कब Gourav Tilthiya बढ़िया सा रसगुल्ला खाए और गुलाब जामुन खाएगा। तो गौरव ने जैसे गुलाब जामुन खाया, गुलाब जामुन इधर आके डाइजेस्ट हुई ना, तो थोड़ा सा गुलाब जामुन का आनंद कौन ले लेंगे, अपने ये वाले जम्स ले लेंगे, ये वाले पैरासाइट्स ले लेंगे, ठीक है, ये वाले कीटाणु ले लेंगे। इसी को बोलते हैं पैरासिटिक। मतलब एक ऐसे जीवाणु, ऐसे जर्म्स जो दूसरों पर डिपेंड रहते हैं। मतलब मैं अगर भूखा मरूंगा तो बेचारे वो भी भूखे मरेंगे, इसलिए अगर मुझको खाना पीना मिलेगा बढ़िया तो वो भी खुश रहेंगे, मस्त रहेंगे, तो वो डिपेंड मुझ पे है, ठीक है। तो मैंने गुलाब जामुन खाया, रसगुल्ला खाया, तो गुलाब जामुन और रसगुल्ला का आनंद ये भी ले लेंगे, तो इन्हीं को बोलते हैं पैरासाइट्स। ध्यान आया, समझ में आया, मज़ा आया कि नहीं एग्जाम्पल सुन के? अब विजुलाइज करना कितना मज़ा आ रहा होगा आपको, ठीक है।
टेंथ है दोस्तों म्यूचुअलिस्टिक मतलब होता है, बोलते हैं ना भैया म्यूचुअल रिलेशनशिप होनी चाहिए, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, मतलब आप मेरे लिए सोच रहे हो तो मैं भी आपके लिए सोच रहा हूँ, सेम। तो यही वाली कंडीशन है। म्यूचुअलिस्टिक मतलब होता है बोथ आर बेनिफिटेड, मतलब आपने इसकी मदद करी तो इसने भी आपकी मदद करी, मतलब दोनों को फ़ायदा हुआ, इसी को बोलते हैं म्यूचुअलिस्टिक। ओके, इलेवंथ वाला देखिए, ये है कॉमेंसल। कॉमेंसल दोस्तों मैंने ये काफ़ी सर्च किया मैंने मतलब गूगल पे भी, लेकिन ज़्यादा समझ में नहीं आया। तो इसमें है वन इज़ बेनिफिटेड, कोई एक बेनिफिटेड होता है लेकिन दूसरा हार्म भी नहीं होता, मतलब एक का फ़ायदा हुआ लेकिन दूसरे का नुकसान भी नहीं हुआ, ठीक है। तो इसको बोलते हैं कमेंसल। इसको एक बार पढ़ लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट तो नहीं है बट पढ़ लीजिए भाई, क्या पता छप जाए कहीं, है ना। अब देखो ट्वेल्थ है दोस्तों, ये है ग्रामनीवोरस। क्या है ग्रामनीवोरस? नाम लग रहा है ग्राम से, देखो ग्रा कैसे लिखते हैं, G R A double S, grass ऐसे लिखते हैं, और ये भी ग्रा लिखा जी आर ए, तो बस लिंक कर लेना कि ग्रास से लिंक, लिंक है ये। तो ट्वेल्थ वाला पढ़ो, ग्रामिनीवोरस मतलब होता है एनिमल्स दैट ईट ग्रासेस। जैसे वो ग्रास कौन खाता अपना जो जिराफ होता है ना लंबी गर्दन का, वो घास खाता मोस्टली, है ना, तो उसको बोलेंगे ग्रामिनीवोरस। ओके, अपनी बकरी भी खाती है ग्रास, घास वास, अपनी काऊ भी खाती है, ध्यान रखिएगा। थर्टीन लास्ट है दोस्तों, ये है फ्रूगी वायरस। क्या है फ्रूगी बोरस? इसका मतलब होता है सीधी बात है, फ्रूट से रिलेटेड है, तो एनिमल्स दैट ईट्स फ्रूट। तो भैया कौन सा एनिमल जो फ्रूट खाता है, मान लो अपना बंदर मंदर अपने आम पपीता छीन के ले जाता है ना अपने से, और बढ़िया बैठ के उधर खाता है और अपने चलाता है, तो वही वाली कहानी है। तो फ्रूगी वायरस वोरस कौन है? ऐसे एनिमल जो फ्रूट खाते हो। बस दोस्तों अब मैं आपको रिवीजन नहीं करवाऊंगा, आपका टाइम फालतू वेस्ट हो जाएगा, अनवांटेड टू की स्पीड में खुद, खुद से देख लेना, पूरा समझ में आ जाएगा, ठीक है। Thanks for watching this video दोस्तों। प्लीज़ डू कमेंट अगर पढ़ाने का स्टाइल समझ में आया हो, कुछ सीखने को मिला हो, वीडियो शानदार था तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बता दें कि मैंने कैसा पढ़ाया, मतलब मज़ा आया कि नहीं आपको, बस मैं जानना चाहता हूँ, तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं। शेयर एक बंदे को कर दें जिसकी आप केयर करते हैं, कोई ना कोई तो आपका बेस्ट फ्रेंड होगा, फ्रेंड होगी जिसकी आप हेल्प करेंगे तो उसको अच्छा लगेगा, है ना। तो प्लीज़ उनकी हेल्प करिए। और मैं इसलिए बोल रहा हूँ तो ताकि दोस्तों हमारा चैनल थोड़ा नया व्यूज़ कमाते हैं लेकिन content world class I believe, तो प्लीज़ शेयर करिए और हमें सपोर्ट करिए, है ना। थैंक यू सो मच इसके लिए। और पीडीएफ अगर चाहिए, लगता है भैया कि मैं इसको पढ़ूंगा फिर से, पीडीएफ की ज़रूरत है, तो टेलीग्राम ज्वाइन करना पड़ेगा। वहाँ रोज़ शानदार शानदार एक वीडियो अपलोड होता है, एक तो होता ही है world class with the help of tricks, तो वहाँ से भी काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। और टेलीग्राम पे जाके ये आपको लिंक मिल जाएगी, मिल जाएगी क्या अपनी पीडीएफ। ओके, अभी आपकी हेल्प करने के लिए मैं कुछ वीडियोस डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जिसमें आपको बहुत हेल्प मिलेगी, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। जीके के वीडियोस डाल दूंगा, इंग्लिश के डाल दूंगा, जो आपको लगे देख लेना अपने हिसाब से और इंप्रूव करना भाई धीरे धीरे। लास्ट बात दोस्तों, रिव्यू मतलब सब्सक्राइब कर लो अगर आपको शानदार वीडियोस ऐसे ही चाहिए है इन्फॉर्मेशन के साथ, तो please subscribe this channel, otherwise you will miss a lot. ऐसा ना हो कि पता लगा पूरी दुनिया देख ले और आप रह ही जाओ सब्सक्राइब नहीं, नहीं करने के चक्कर में, है ना। तो सब आगे निकल जाएंगे, फिर आप पीछे रह जाओगे, इसलिए अभी सब्सक्राइब कर लो मेरे भाई, अभी जस्ट अभी, अभी नहीं तो कभी नहीं, ठीक है। और लास्ट बात, दुनिया की सारी बात एक तरफ और रिवीजन एक तरफ। अगर आप रिवीजन करते हो, पाँच से छः घंटे हर दिन पढ़ते हो, एक घंटे रिवीजन करते हो, तो दुनिया की कोई ताकत है जिस रोक नहीं सकती जिसमें आपका सिलेक्शन ना हो। सिलेक्शन होगा, बस अपने आप पे बिलीफ रखिए, कंसिस्टेंट हार्ड वर्क करिए, आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा। So thank you so much, never ever give up, be consistent towards your goal and be proud of who you are.